असिम्प्टोट का ही दूसरा क्वेश्चन देखिए, x cube minus two y cube minus plus x y two x minus y plus y x minus y plus one equal to zero. Cut the curve again in three points which lie on a straight line. ये ठीक है, तो आप एज इट इज करेंगे जैसे अभी अभी मैंने क्वेश्चन किया पहले वाला, इसी हिसाब से आप चलते जाएँ। देखो आप, ये है, ये आपका वक्र का समीकरण बन गया, इसको मल्टीप्लाई इसके साथ किया और ये आपका बन गया। फिर हम क्या है स्टेप देखिए, बहुत ही आसान है, x बराबर वन रखेंगे और y बराबर m रखेंगे, तो आपका ये क्या हो जाएगा फाई, ये इसको हम क्या लिख सकते हैं, क्या है ये फाई एन एम, ठीक है, ओके। और ये क्या है phi n minus one m है ये आपका, ओके है कि नहीं, मतलब ये तीन घात का है, ये तीन घात के ये हो गए, देखो तीन घात के सारे के सारे, और ये क्या है दो घात का, तो दो घात का मतलब phi n minus one m equal to this, ये, ये ओके ओके। फाई थ्री एम की अगर हम बिल्कुल है कि फाई एन एम को हम जीरो रखेंगे, ये जीरो रखिएगा, तो ये एम की वैल्यू क्या आएगी माइनस एक बटे दो, एक और माइनस वन आएगी कि नहीं आएगी। इसको आप सिंप्लीफाई करें इंस्पेक्शन मेथड द्वारा, ठीक है। तो सी की वैल्यू आप ये आ गई, राइट, ये क्या है फाई एन माइनस वन है, ये फाई एन डैश एम है, ओके। ये वैल्यू सब्स्टिट्यूट कर दीजिएगा आप, समझ रहे हैं कि ये वैल्यूज आ गई, फाई टू की एम वैल्यू क्या है हमारे पास, ये है, ये रख दी, और फाई डैश मतलब इसका डिफ्रेंशिएशन ये निकाला हुआ है, तो ये हमारे पास ये आ जाएगी, ओके। अब क्या करें, m की value minus one by two put करेंगे इसके अंदर, तो हमारे पास c की वैल्यू क्या आ जाएगी, एक बटे दो आएगी, आएगी कि नहीं आएगी, बिल्कुल ठीक है। फिर हम m की वैल्यू एक रखेंगे इसके अंदर, तो c की वैल्यू क्या आ जाएगी जीरो, ये वैल्यू सारी फाइंड आउट हो जाएंगी। फिर m की वैल्यू अब माइनस वन रखेंगे तो c की वैल्यू क्या आ जाएगी माइनस वन। तो आपके पास असिम्प्टोट आ गए, भाई आपके पास c की वैल्यू है और आपके पास m की वैल्यू है, तो फिर हमारे पास असिम्प्टोट की क्या है y is equal to m x plus c, oblique asymptote है, तो c की वैल्यू रखिए, m की वैल्यू रखिए, तो आपके पास क्या आ जाएगी, ये वैल्यू आ जाएंगी, अंडरस्टैंड। हाँ, फिर दूसरी बार रखोगे तो आपके पास ये आ जाएगी वैल्यू, तीसरी वैल्यू रखोगे तो आपके पास ये वैल्यू आ जाएंगी, तीन हो गई। अब इनका ज्वाइंट बनाइए, संयुक्त समीकरण बनाइए, तीनों असिम्प्टोट को आपस में मल्टीप्लाई कीजिएगा, तीनों असिम्प्टोट को ये देखो पहला दूसरा तीसरा हो गया। अब इसको हम मल्टीप्लाई करेंगे इसके साथ, आपस में मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास समीकरण ये आ जाएगा दो। अब ये देखिए आप दिया हुआ है, इसके अंदर कोई मल्टीप्लिकेशन नहीं है जैसे पहले क्या था, इसमें क्या करें अब हम, अ, ये देखिए, अब एक से दो घटाने पर, एक में जो समीकरण दिया हुआ है आपका, ये एक समीकरण है, इसको हमारे पास क्या आ गया, दो आ गया, उसको उसको घटाइए, घटाने के बाद भाई ये बन जाएगा x minus one plus one बराबर है जीरो। समझ गए ना कि भाई उसमें से वो घटाना है, सीधी सी बात है, जो असिम्प्टोटिक बने हैं उनको आपस में मल्टीप्लाई कीजिए और अपने दिए हुए समीकरण में से घटाइए, जो कि एक सरल रेखा है, है कि नहीं है, x minus y plus one एक किसका है, ये स्ट्रेट लाइन है जिस पर एक तथा दो के प्रतिच्छेदन बिंदु स्थित हैं होगा, तथा तीन एक को n into n minus two means three degree का है, थ्री थ्री माइनस टू तीन बिंदुओं पर काटती है। इस प्रकार आप करेंगे। अब इसी प्रकार ये एग्जाम्पल है, show that the eight point of intersection of the curve this this and its asymptote lie on a circle whose centre is at the origin. अब ये बिल्कुल ठीक है, अब ये हो गया। आप चाहें तो ये चार डिग्री का है, ये दो का है, तो हमारा कौन सा फार्मूला होगा, F n plus F n minus two is equal to zero हो, तो asymptotes will be given by F n बराबर है जीरो। जी आप इस मेथड से कर ले या आप आपस में मल्टीप्लाई करके जिस प्रकार हमारा एक का ये क्या है समीकरण को सोल्व करना है उससे भी निकल आएगा और इससे भी निकल आएगा, सबको वापस मल्टीप्लाई करते, पहले जैसा फार्मूला लगाया था उसी प्रकार आप यूज कर दे। इस प्रकार चलोगे तो asymptotes will be given by F n बराबर है जीरो। तो ये देखिए आप, ठीक है, ये आपके असिम्प्टोट आ गई, एक्स बराबर जीरो, वाई बराबर जीरो, एक्स माइनस वाई बराबर zero, x plus one by zero. ठीक है, आगे चलिए, ये संयुक्त समीकरण होगा, ये एक से दो घटाने पर आपका ये आ गया, जिस पर एक तथा दो के प्रच्छन्न बिंदु स्थित हैं, जो कि स्वयं एक वृत्त का समीकरण है, जिसका केंद्र क्या है जीरो जीरो, साथ ही दो एक को एन माइनस टू ये एट पॉइंट्स पर काटता है, ये आपका हो जाएगा। ठीक है, thank you.